Hello student, class ninth maths का practice paper है DOE ऑफिशियल 23-24 सेशन के लिए। तो इम्पॉर्टेंट है फाइनल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, अच्छी तरह से इसको प्रैक्टिस करना है। इसके अलावा प्लेलिस्ट सेक्शन को ज़रूर चेक कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक में मैं भी मैं डाल दूँगी। इंपॉर्टेंट है फाइनल एग्जाम के लिए, अगर 3 से 4 question paper कर लोगे तो फाइनल एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे आपके। तो चलिए इसका section A B C D हमने कंप्लीट कर लिया था, इसको आप प्रीवियस वीडियोस में चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक में भी मिल जाएगा। इन सब का डिटेल्ड सोल्यूशन आपको मिलेगा। आज हम इसके सेक्शन ई को करेंगे, केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चंस को, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सब के आंसर्स आपको मिल जाएंगे, तो आप चेक कर लेना। सेक्शन ई अब करते हैं हम case study based questions, question number 36 से। वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड प्लेलिस्ट सेक्शन को ज़रूर चेक कर लेना, इंपॉर्टेंट question paper है उसमें। तो क्वेश्चन नंबर 36 पे आते हैं। Natasha has to reach her office every day at 9 A M. On the way to her office she drops her son at school. मतलब ऑफिस जाते हुए पहले वो अपने बच्चे को ड्रॉप करती है। एंड नताशा के घर और उसके सन के स्कूल और ऑफिस के, अ, मैप बनाया गया। देखो ये होम है नताशा का, कोऑर्डिनेट प्लेन में आपको ये दिखा रहा है, एच मतलब होम है उसका। फिर यहाँ से यहाँ एस जो है स्कूल है, एंड फिर एस के बाद वो ऑफिस में जाती है, स्कूल से ऑफिस में, ओ ऑफिस है। तो इनके आपको एच एस और ओ के तीनों के कोऑर्डिनेट्स पता होने चाहिए। तो कोऑर्डिनेट तो ढूंढने आते ही होंगे सबको। तो देखिए एच का अगर मैं कोऑर्डिनेट देखूँ, होम का, होम का कोऑर्डिनेट देखो कैसे होगा। पहले एक्स का कितना है, 4 है, एक्स का तो 4 है और वाई का कितना है इसमें 1। तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, एच के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे 4 और 1। एक्स का पहले आता है, बाद में वाई का आता है। सेम ऐसे ही इसके पूछे नहीं आपसे, बट ये भी मैं बता देती हूँ। एस का कोऑर्डिनेट स्कूल का देखो, स्कूल देखो यहाँ पे है, तो स्कूल में एक्स कितना है 7 और वाई कितना है 1, तो यानी स्कूल के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे 7 और 1। सेम ऐसे ही ऑफिस के कोऑर्डिनेट्स देखो, एक्स का कितना है इसमें 7 और वाई का कितना है इसमें 5, तो ऑफिस के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे 7 और 5। तो इन तीनों के कोऑर्डिनेट्स आपको पता चल गए। अब हमें फर्स्ट क्वेश्चन में तो यही पूछा था, जो उसका होम है उसके कोऑर्डिनेट्स बताइए। तो find the coordinate of Natasha's house, तो उसके कोऑर्डिनेट तो हमने निकाल लिया, एक्स का 4 और वाई का 1 है। सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, name the figure form by the joining the coordinate of Natasha house, her son school and her office. इन तीनों को अगर मैं ज्वाइन करूं तो ये क्या फिगर बन रही है, ये क्या बन रही है, देखो ये क्या बन रहा है, एच एस और ओ को मिलाऊंगी तो H S O, H S, H यहाँ पे, एस यहाँ पे और ओ यहाँ पे, तो क्या बना है ये शेप, क्या बनी है, एक ट्रायंगल बना है ना, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बना है, ठीक है। तो इसका नाम है एच एस ओ, है ना, राइट एंगल ट्रायंगल बना है H S O. Next third पूछे आपसे, Which distance is shorter, Natasha का घर से उसके सन के स्कूल का डिस्टेंस या फिर उसके स्कूल से, उसके बेटे के स्कूल से उसके ऑफिस का डिस्टेंस। तो मेरे को यानी कि एक बार एच एस डिस्टेंस देखना है कितना है और एक बार एस से ओ का डिस्टेंस देखना है कितना है, ठीक है। तो देखो एच से एस का डिस्टेंस तो मुझे एक्स एक्सिस के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। देखो एच फोर पे है और एस कितने पे है, सेवन पे। एच एस अगर डिस्टेंस निकालना है होम से स्कूल का, एक तो नताशा के घर से उसके बच्चे के स्कूल का डिस्टेंस पूछा है यानी एच एस पूछा है, और एक उसके स्कूल से लेके उसके ऑफिस का यानी एस ओ पूछा है। तो आपको एच एस और एस ओ पूछा है। तो देखो एच एस देखो एच चार पे था और एस आपका सात पे था, तो चार से सात पे कितने का डिस्टेंस होगा, थ्री किलोमीटर का, है ना, माइनस करके देख लो। और एस ओ में देखो एस, एस ओ मेरे को वाई, एस ओ कहाँ मिलेगा, एस ओ आपका, एस ओ ये रहा एस ओ, एस ओ आपको वाई एक्सिस पे मिलेगा, ये रहा एक से पाँच पे एस ओ। देखो ये एस ओ है ना, तो ये कहाँ मिल रहा है आपको, एक से पाँच में वाई एक्सिस पे। तो एक से पाँच का मतलब चार होता है, तो स्कूल से ऑफिस का डिस्टेंस चार है, तो तीन बड़ा होता है चार बड़ा होता है। आपको पूछा किसका डिस्टेंस छोटा है, तो ये वाला डिस्टेंस छोटा है और ये वाला बड़ा है, तो हम बोलेंगे एच एस छोटा है और एस ओ बड़ा है, तो यानी कि हाउस से स्कूल का डिस्टेंस कम है, ये आप लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें चॉइस वाला ही क्वेश्चन है, थर्ड का पार्ट है। If Natasha has change her office to a new location that is exactly midway of the school and her home, what are the coordinate of her new office location. अब उसने ऑफिस चेंज किया, ऑफिस कहाँ है उसका, जो स्कूल और उसके घर का मिडवे है, स्कूल और उसके घर का, देखो होम से लेके स्कूल, होम से लेके स्कूल ये रहा, तो इसमें कितना डिस्टेंस आया था, वन टू थ्री का डिस्टेंस आया था। अब मिडवे बोला है तो यानी कि थ्री का मतलब वन पॉइंट फाइव डिस्टेंस आना चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक वन पॉइंट फाइव डिस्टेंस आना चाहिए। थ्री का हाफ वन पॉइंट फाइव ही तो होता है, तो आप थ्री का हाफ करके देखो वन पॉइंट फाइव होता है। तो यानी कि यहाँ से इसका फोर पे डिस्टेंस था ना, तो वन यहाँ पे फाइव पे आया और यहाँ पे आएगा पॉइंट, यानी कि यानी कि उसका जो ऑफिस है यहाँ पे होना चाहिए, यहाँ पे मिड पे, है ना, क्योंकि ये टोटल थ्री का डिस्टेंस है इनके बीच में, तो थ्री से यहाँ से आधा कर दो डिस्टेंस, तो थ्री का आधा वन पॉइंट फाइव, तो वन तो यहाँ से यहाँ तक हो जाता है, तो इस फाइव और सिक्स का आधा कर दो, यानी कि फाइव पॉइंट फाइव यहाँ पे आएगा इसका ऑफिस, एच और एस के मिड पॉइंट पे, है ना। तो ये यहाँ पे ऑफिस है, अगर यहाँ एच है, यहाँ एस है और यहाँ पे मिड में देखो एच चार पे है और ये सात पे है, तो चार से सात पे तीन होता है, उसका आधा करो वन पॉइंट फाइव, यानी कि चार के बाद ये चार पे है तो यहाँ पे पाँच आएगा, फिर ये पाँच और छः के बीच में यहाँ पे कहीं पे ऑफिस आएगा, और फिर छः से सात ये यानी आधा यहाँ पे और एक पूरा ये सात, यानी कि वन पॉइंट फाइव यहाँ पे बचता है और वन पॉइंट फाइव यहाँ पे बचता है, यानी कि ये ऑफिस जो है वो फाइव पॉइंट फाइव पे होगा, है ना, यहाँ पे होगा ऑफिस फाइव और सिक्स के बीच में, यानी यहाँ पे। और बट वाई पे तो वन पे ही होगा क्योंकि एच और एस के बीच में आ रहा है, यानी कि एक्स का तो फाइव पॉइंट फाइव होगा और वाई का कितना होगा, वन होगा। तो यानी ऑफिस जो होगा इसकी नई, नई लोकेशन फाइव पॉइंट फाइव से और, अ, वाई कितना होगा उसका वन होगा। ये इसका ऑफिस का न्यू, न्यू लोकेशन हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से ये क्वेश्चन करना था आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, ये भी आपका केस बेस्ड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी, वो आप पढ़ सकते हो। सांची स्तूप सबसे बड़े स्तूपों में आता है, ओल्डेस्ट स्टोन स्ट्रक्चर है इंडिया का, और इंडियन आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर का ये मॉन्यूमेंट है इम्पॉर्टेंट, और एम्परर अशोका ने इसे बनाया। तो एक्स्ट्रा चीज़ें ये तो लिख पढ़ ही लोगे। ये कैसे बनाया देखो, यहाँ पे देखो ध्यान से, इसमें एक बिग हेमिस्फेरिकल डोम है, यानी ऊपर से तो एक डोम, डोम है हेमिस्फेयर शेप में, और फिर उसके ऊपर एक क्यूबॉइडल स्ट्रक्चर है, ऐसे करके क्यूबॉइड है ऊपर से, ठीक है। अब आपको बोला है कि what is the area of circle of the base of hemispherical brick structure having radius fourteen, यानी कि जो हेमिस्फेरिकल ब्रिक स्ट्रक्चर है ना उसका बेस एरिया पूछा है। जो हेमिस्फेयर है यहाँ पे क्या है आपका, एक हेमिस्फेयर है, ऐसे स्ट्रक्चर है, और ऊपर से क्यूबॉइड है, ऊपर से क्या है, ऊपर से आपका क्यूबॉइड है, ऐसे कुछ है, है ना। अब ये हेमिस्फेरिकल स्ट्रक्चर जो है वो उसमें नीचे का जो बेस एरिया होगा, ये वाला एरिया, ये कैसा होता है, किसी भी हेमिस्फेयर में जो बाउल होती है उसमें ये वाला जो एरिया होता है ये कैसा होता है, सर्कुलर होता है ना, सर्कल का एरिया होता है ये वाला। तो आपको एरिया ऑफ सर्कल निकालना है, यानी बेस ऑफ हेमिस्फेयर कैसा होता है, सर्कल होता है। तो सर्कल का एरिया तो सबको पता है पाई आर स्क्वायर होता है। अब यहाँ पे रेडियस आपको क्वेश्चन में दे रखी है, रेडियस इस बेस की कितनी है, फोर्टीन मीटर। तो यहाँ पे रेडियस के प्लेस में आप कितना रख दोगे, फोर्टीन रख दोगे, और कितनी बार है, दो बार, तो फोर्टीन इंटू फोर्टीन, और पाई की वैल्यू सेवन से कट गया टू पे, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई कर देना, मल्टीप्लाई करके ये आपका आएगा six one six metre square. तो ये एक सर्कल का एरिया जो बेस है हेमिस्फेयर का उसका एरिया आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सेकंड क्वेश्चन पे। If the radius of hemisphere double कर दो तो what will be the ratio of surface area in these two cases. मतलब अगर तुमने हेमिस्फेयर की रेडियस को डबल किया, जितनी भी थी ओरिजिनल हेमिस्फेयर की रेडियस, अब नया वाले रेडियस आपने डबल कर दी यानी टू are कर दी, तो इनके सरफेस एरिया में क्या क्या रे, इनका रेशो कितना हो जाएगा नए का पुराने के साथ। तो देखो पुराना अगर हेमिस्फेयर बोले तो उसकी अगर रेडियस स्मॉल आर है तो उसका तो सरफेस एरिया क्या होगा, टू पाई आर स्क्वायर. ये वैसे तो हम थ्री पाई आर स्क्वायर भी ले सकते थे क्योंकि जस्ट सरफेस एरिया बोला तो वो टी एस से होता है, लेकिन हमें दिख रहा है कि डोम जो है वो सिर्फ ऊपर से है ना, नीचे से बंद थोड़ी ना है, तो यहीं पे है, तो हमने इसलिए टू पाई आर स्क्वायर लिया है। हमने सिर्फ कर्व्ड पार्ट लिया है, उसका नीचे का बेस बंद क्यों बंद नहीं है उसमें क्योंकि, है ना। अगर आप थ्री पाई आर स्क्वायर भी ले लोगे तब भी रेशो तो निकालना ही है, थ्री पाई, बस इसकी रेडियस टू आर रखना क्योंकि ये तो ऑलरेडी कैंसिल हो ही जाएगा, तब भी सेम ही आंसर आएगा। बट हम मान के चल रहे हैं बंद नहीं है नीचे से, तो इसलिए हमने इसका कर्व्ड पार्ट लिया है टू पाई आर स्क्वायर. और जो नया हेमिस्फेयर बनाया उसकी रेडियस आर की जगह टू आर है, डबल बोलिए ना। अब यहाँ पे टू पाई तो एज इट इज़, इस आर की जगह टू आर और उस पर स्क्वायर, फॉर्मूला तो यही रहेगा, आर की जगह टू आर रखना है बस। अब इन दोनों का रेशियो निकालना है आपको, तो टू से टू कट गया, पाई से पाई कट गया। अब ये आर स्क्वायर तो एज इट इज़ रहेगा, बट ये वाला आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये टू आर पे होल स्क्वायर है तो टू पे भी स्क्वायर है और आर पे भी स्क्वायर है, तो फोर आर स्क्वायर हो जाएगा, टू टू जब फोर और आर स्क्वायर, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया तो ये रेशो कितना आ जाएगा, वन रेशो फोर। चाहे तो आप टोटल सरफेस एरिया भी लगाते हैं तब भी थ्री पाई थ्री पाई तो कट ही जाता है, ये भी इतना ही आता वन रेशो फोर। तो कुछ मेंशन नहीं है कि वैसे तो जस्ट सरफेस एरिया बोले तो हम थ्री पाई आर स्क्वायर लेते हैं, बट वो तब लेते हैं जब नीचे से बंद होता है, तो अभी हम सिर्फ उसको मान के चल रहे हैं कर्व्ड पार्ट पे है सिर्फ, तो इसलिए हमने टू पाई आर स्क्वायर से किया है। वैसे आंसर दोनों में सेम ही आएगा, ठीक है। चलिए इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। If the radius of hemisphere, ये तो पढ़ लिया। थर्ड वाला, calculate the volume of the hemispherical dome if the height of dome is twenty one. अब हमें हेमिस्फेरिकल डोम जो है उसका वॉल्यूम निकालना है अगर उसकी हाइट ट्वेंटी वन है। तो ध्यान से देखिए, देखो ये डोम जो है ये हेमिस्फेरिकल है, ठीक है। तो जो हेमिस्फेयर की एक्चुअल में ये जो हाइट है वो रेडियस ही तो होती है। हेमिस्फेयर की हाइट क्या होती है, जो उसकी रेडियस यहाँ से होगी वही उसकी हाइट भी तो होगी। तो यानी कि यहाँ पे हाइट किसके बराबर है, आर के बराबर है, ठीक है। तो हेमिस्फेरिकल में हाइट किसके बराबर हो जाएगी, आर की। तो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर वैसे तो two by three pi r cube होता है, पूरे स्फेयर का तो four by three pi r cube होता है, ये तो याद रखना आप, बट उसका आधा करो तो two by three pi r cube. But r की जगह हमें यहाँ पे two by three pi r की जगह क्या रखना है, एच रखना है, क्योंकि आर ही इसकी एच है। अब एच आपको एक ट्वेंटी वन मीटर दिया हुआ है, तो तीन बार है ना क्यूब वॉल्यूम में आर कितनी बार होता है, तीन बार, तो तीन बार मल्टीप्लाई करना है। थ्री से पहले इसे काट दो, फिर सेवन से इसे काट दो। अब ये सारे मल्टीप्लाई करने हैं, तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करो फोर फोर वन, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करो फोर्टी फोर, और फिर फोर्टी फोर को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा आपका answer one nine four zero four. और ये वॉल्यूम है तो किसमें आएगा, मीटर क्यूब में। तो ये आंसर आना चाहिए। सिर्फ करना देखना नहीं है इनको, अच्छी तरह से आपको कॉपी पेन लेके प्रैक्टिस भी करना है, मतलब एक बार देखो उसके बाद खुद प्रैक्टिस करो, या फिर करने से एक बार देखने से पहले आप पॉज कर लो और फिर अपने आप करो और फिर मैच करो आंसर, ये ठीक आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए, फाइनल एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये question paper. इसके अलावा प्लेलिस्ट सेक्शन को ज़रूर देखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक में भी मैं डालूंगी, और वो ज़रूर करना ताकि आपके फाइनल एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो सके। तो उसके 3 से 4 question paper कर लो तो फाइनल एग्जाम बहुत अच्छा चला जाएगा आपका, और ये तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। तो ये आपका इतना आंसर आ जाएगा। अब इसका चॉइस वाला क्वेश्चन देखते हैं ऑप्शन में। Find the area of cloth required to cover the hemispherical dome if the radius of base is 14। अब की बार आपको डोम को कवर करना है क्लॉथ से, तो उस क्लॉथ का एरिया निकालना है। अब देखो क्लॉथ जो बिछेगी हेमिस्फेरिकल डोम में वो नीचे से तो नहीं बिछेगी, यानी कि ये वाला एरिया तो कवर्ड नहीं होगा, सिर्फ इसका कर्व्ड पार्ट कवर होगा, है ना, ये वाला, यही तो कपड़ा बिछेगा, तो यानी इसका कर्व्ड सरफेस निकालना है डोम का। तो curved surface 2 pi r square होता है, अगर नीचे वाला भी कवर्ड होता तो वो 3 पाई आर स्क्वायर हो जाता है, बट कपड़ा यहाँ तो बिछेगा नहीं नीचे, तो सिर्फ ऊपर ऊपर बिछेगा, तो इसलिए कर्व्ड सरफेस ले लेना 2 पाई आर स्क्वायर। अब यहाँ पे रेडियस कितनी बोल दी क्वेश्चन में, पहले तो हाइट 21 बोली थी तो रेडियस भी 21 थी, बट यहाँ पे रेडियस आपको 14 बोली है, तो इसलिए हम रेडियस की जगह यहाँ 14 पुट करेंगे। 14 दो बार लिखना पड़ेगा, एरिया में रेडियस दो बार आता है, वॉल्यूम में 3 बार आता है। 2 पाई की वैल्यू रेडियस दो बार, 7 से कट जाएगा, 14 टू जा 28, इससे मल्टीप्लाई कर दो 44 से, तो ये आंसर आपका आ जाएगा 1232 मीटर स्क्वायर। इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरह से कीजिए इस क्वेश्चन को। चलिए आगे देखते हैं। तो किस किस को ये क्वेश्चन समझ आ गया अच्छी तरह कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड इसके section A B C D को भी देख लेना, अगर नहीं किया है आपने अभी तक तो उसको भी कीजिए, प्रीवियस वीडियोस में मिल जाएगा, नहीं तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आपको इसके सारे सेट मतलब इसके सारे पार्ट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, ये ट्रायंगल चैप्टर से है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 38 में देखिए, there is a garden in a government building in the form of triangle represented by triangle ABC. Triangle ABC, ये, ये पहले छोटा वाला ट्रायंगल जो है ये एक गार्डन है। अब क्या किया गया, ये, ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, इसमें ए बी ए सी के इक्वल था, पहले छोटा वाला ट्रायंगल बना हुआ है। अब हमने क्या किया, इस बी ए साइड को, ये बी ए साइड को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया ए डी तक, बी ए को बढ़ा के डी तक ले गए, और फिर ऐसे ले गए कि ए डी ए बी के इक्वल है, ठीक है। यानी कि एक गार्डन पहले, यानी कि पहले ये जो गार्डन था वो जस्ट ए बी सी था, ये वाला। फिर हमने इस बी ए जो साइड थी इस गार्डन की उसको एक्सटेंड किया डी तक, बी ए को बढ़ाया डी तक, और फिर ऐसे बढ़ाया कि ये इसके बराबर हो गया, ठीक है। फिर ये एक ट्राइंगल बन गया एक और, और पहले ये ए बी इसके भी बराबर था और फिर ये इसके बराबर था। तो देखो अगर ट्राइंगल ए बी सी की बात करूँ, छोटे वाले ट्राइंगल की, तो ए बी ए सी के बराबर है, और क्वेश्चन में बोल दिया ए बी ए डी के भी बराबर है, है ना, ए बी ए डी के भी बराबर है।
अब देखो यहाँ पे चाहे मैं ए बी और यहाँ ए डी लिख देती हूँ। अब देखो लेफ्ट लेफ्ट साइड बराबर है ना, तो ये भी ए बी ए सी के बराबर है और ए बी ए डी के भी बराबर। तो जब ए बी ए बी आपस में लेफ्ट वाले बराबर है तो ये भी तो बराबर हो जाएंगे, है ना। अगर ए बी ए सी के भी बराबर है और ए बी ए डी के भी बराबर है तो ये तीनों आपस में बराबर है, तो यानी ये भी आपस में बराबर हो जाएंगे, है ना। तो ए डी ए सी के भी इक्वल हो जाएगा। तो सबसे पहले ए डी ए सी के अगर बराबर हो गया, यानी कि ये वाला अगर मैं ट्राइंगल देखूँ ए डी सी वाला, तो ये अगर इसके बराबर है ये वाला साइड, तो आपको एक ट्राइंगल में पता होगा ये साइड बराबर होती है, इक्वल होती है यानी, तो इसके अपोजिट एंगल भी बराबर होते हैं, ठीक है। अगर एक साइड सब इक्वल है तो अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं। तो आपको यहाँ पे पूछा है ए डी सी में कौन से दो एंगल्स इक्वल है। ए डी सी वाला ट्राइंगल बना है ना जो, इसमें कौन से दो एंगल इक्वल है, तो अगर ये साइड इक्वल है तो इसके अपोजिट एंगल कौन से बन रहे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, तो यानी ए डी सी बन रहा है और ए सी डी बन रहा है। देखो ए डी और ए सी बराबर है ना, तो इनके अपोजिट एंगल कैसे बनाने हैं आपको, इन दोनों में एक कॉमन है ना, एक को हटा दो तो डी और सी इक्वल है, तो डी कैसे बनाओगे, डी बीच में आना चाहिए ए डी सी, और यहाँ पे सी बच रहा है क्योंकि ए से ए तो हट रहा है ना। तो जब भी दो साइडें इक्वल हो तो आपको क्या करना होता है, उनकी जो कॉमन वर्टेक्स है उसे हटाओ तो एंगल मिल जाते हैं। डी और सी इक्वल है तो डी पे डी बीच में आना चाहिए, डी बनाना है तो ए डी सी, और सी बनाना है तो ए सी डी, या फिर आपको ऐसे भी देखकर पता चल रहा होगा ये साइड इसके इक्वल है तो ये वाले अपोजिट एंगल बन रहे हैं ना, तो इसका नाम ए सी डी है और इसका नाम ए डी सी है, तो ये दोनों एंगल इक्वल है इस वाले ट्रायंगल में। तो फर्स्ट पार्ट तो हो गया, इसमें रीज़न लिख देना क्योंकि ये साइड इक्वल है, वो जो हमने अभी प्रूव किया है। Angle opposite equal sides are, angle opposite equal sides are equal, equal side के अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, ठीक है। तो सेकंड में भी यही पूछा है आपसे, अगर दो साइड इक्वल हो तो अपोजिट एंगल कैसे होने चाहिए, तो यही है अभी जो मैंने आपको बताया, अगर साइड इक्वल होती है, ये वाली लाइन आप दोबारा लिख लेना, अगर साइड इक्वल हो तो अपोजिट एंगल्स भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो अपोजिट साइड इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं। नेक्स्ट थर्ड आपको बी सी डी निकालना है, ये आपका एन सी ई आर टी का क्वेश्चन होता है, बी सी डी फाइंड करो कैसे करेंगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इस ट्रायंगल में दिख रहा है ये इसके इक्वल था, ये वाला साइड इसके इक्वल था, तो एंगल वन और टू इनको शॉर्ट नेम दे दो। सेम ऐसे यहाँ ये इसके इक्वल है तो ये एंगल भी इक्वल है, थ्री और फोर नाम दे दो इनको। तो अगर मैं ए बी ए सी को इक्वल मान रही हूँ तो एंगल वन टू के इक्वल हो जाएगा, ये, ये ट्राइंगल में अगर ये इसके इक्वल है साइड तो ये एंगल वन टू के इक्वल हो जाएगा, अपोजिट एंगल है ना, यही सेम रीज़न है। सेम ऐसी इस वाले ट्राइंगल में ये इसके इक्वल है साइड तो ये थ्री फोर के इक्वल हो जाएगा, ठीक है।
इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, जब इसमें बी सी डी 90 प्रूव होता है, ये याद रखना, बी सी डी एंगल 90 आता है। तो करना ऐसे है, पहले छोटा ट्राइंगल इधर वाला लो, इसमें ये साइड इक्वल है तो ये इक्वल हो जाएंगे, सेम ऐसे ये वाला इक्वल है तो ये एंगल इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। अब मेरे को चाहिए कौन सा वाला, ये, ये पूरा बी सी डी चाहिए क्वेश्चन में, तो 2 और 3 चाहिए मुझे क्वेश्चन में। तो मैं 2 और 3 को लाने के लिए क्या करूँगी, पहले तो इस पूरे ट्राइंगल को लूँगी, बी सी डी ट्राइंगल को, बड़े वाले ट्राइंगल को। इनमें तीनों जितने भी ये एंगल बी है, पूरा एंगल सी है और एंगल डी है, इनका ती-, तीनों का सम कितना होगा इस पूरे बड़े ट्राइंगल में, एंगल बी और पूरा सी और डी, इनका सम कितना होता है बी सी डी में, तीनों का। एंगल 1, बी पे एंगल 1 बना रखा है, डी पे एंगल 4 बना रखा है और सी पे तो ये दोनों मिलके बने हैं ना, तो एंगल 1, एंगल 4 और एंगल 2 प्लस 3 से मिलके बी सी डी बना है। इनका टोटल सम कितना होता है 180, क्योंकि ये ट्राइंगल है बी सी डी, बड़ा वाला ट्राइंगल लेना है। अब मेरे को पता है ये मुझे मालूम करना है 2 और 3, 2 और 3 से ही तो बी सी डी बना है, उसी को तो हमें निकालना है। तो हम 2 और 3 को चेंज नहीं करेंगे, 1 और 4 को चेंज करेंगे, क्योंकि 1 किसके बराबर था 2 के और 3 किसके बराबर था 4 के। तो हम क्या लिख देंगे, 1 की जगह भी एंगल 2 लिख देंगे क्योंकि 1 2 के इक्वल है, और 4 की जगह क्या लिख देंगे, एंगल 3 लिख देंगे, क्योंकि इसको चेंज नहीं करना, इसी से तो हमें बी सी डी बनेगा, तो ये तो हम, हमें रखना है एज इट इज़। और इसकी जगह हमने 1 की जगह यहाँ से 2 लिख दिया और 4 को भी हटाना है तो 4 की जगह क्या रख दिया, 3 रख दिया, क्योंकि इक्वल है। अब एंगल 2 और 3 देखो, एंगल 2 भी डबल हो गया, 2 एंगल 2 और एंगल 3 भी डबल हो गया, 2 एंगल 3 इक्वल टू 180। 2 कॉमन ले सकते हो, अंदर इसमें से एक एंगल 2 बचा और इसमें से एक एंगल 3 बचा, इक्वल टू 180। एंगल 2 और 3 को मिला के क्या बन रहा है हमारा, एंगल 2 और 3 से ही तो हमारा क्या बन रहा है, बी सी डी बन रहा है ना, इन दोनों को मिला के बी सी डी एंगल बन रहा है। तो इसकी जगह हमने बी सी डी लिख दिया, ठीक है। अब 180, अब ये मुझे निकालना था तो ये 2 को यहाँ मल्टीप्लाई से डिवाइड में ले जाओ, 2 से ये कट जाएगा 90 पे, तो ये प्रूव हो जाएगा। तो ये आप याद भी रखना, इस वाले ट्राइंगल में ये जो बी सी डी एंगल आता है ये 90 आता है। तो इसको करने का तरीका सिंपल है, पहले आप ये छोटा ट्राइंगल लो, ये इसके बराबर करो, फिर ये वाला ट्राइंगल लो, ये एंगल इसके बराबर करो, फिर सा-, सारे एंगल्स को ले लो, ये प्लस ये पूरा और ये, इनका सम 180 होता है। इसको चेंज मत करना, इन दोनों को इसमें चेंज करो, क्योंकि ये 2 1 की जगह 2 लिख सकते हो और 3 4 की जगह 3, तो ये चेंज कर लेना, तो इससे ये डबल हो जाएगा और ये भी डबल हो जाएगा, और इसकी जगह हम बी सी डी लिख देंगे, तो बी सी डी आपका 90 आ गया। अब देखो ये जो बड़ा ट्राइंगल बी सी डी आया, बी सी डी, ये तो अकेला 90 आ गया ना, तो अगर ये अकेला 90 है तो इन दोनों को मिला के 90 बनेगा ना, क्योंकि ये तीनों का सम कितना होता है 90 होता है, 180 होता है। तो अगर ये अकेला 90 है तो 180 में से ये 90 माइनस करूँगी तो 90 कौन आएंगे, ये दोनों मिला के आएंगे, एंगल बी और डी मिला के आएंगे, क्योंकि एंगल बी डी सी को मिला के तो 180 होता है। तो हमें बी इस ये अकेला कितना है 90, तो बी और डी नाइन्टी तो इधर चला गया माइनस होके, तो इनका सम कितना आ जाएगा, नाइन्टी आ जाएगा इन दोनों का। तो यानी एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होंगे, ये दोनों एंगल एक दूसरे के क्या होंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। तो यही पूछा आपसे, इनके कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बताओ। तो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर ये और ये है, तो इसको हम चाहे तो हम इसका नाम, इस एंगल बी का नाम ए बी सी, बी पे बन रहा है ना ए बी सी, और डी का नाम ए डी सी लिख सकते हैं। तो ये वाले कॉम्प्लीमेंट्री बन गए। क्यों होते कॉम्प्लीमेंट्री, क्योंकि इन दोनों का सम मिला के करेंगे सम तो नाइन्टी आएगा। क्यों, क्योंकि ये एंगल नाइन्टी है तो इन दोनों का बचा हुआ एंगल भी कितना होगा, नाइन्टी तो होगा। तो ये दोनों का एंगल सम नाइन्टी आ रहा है, इसलिए कॉम्प्लीमेंट्री है। या फिर ए बी सी को हम ए डी सी को दूसरा नाम भी दे सकते हैं। पहले मैंने बी को नाम ए बी सी दिया, बी तो बीच में आया ना ए बी सी नाम देने पे, और D A D C, but मैं इसे ऐसे भी तो दे सकती थी डी बी सी, बड़े वाले ट्रायंगल के according D B C, B पे बी पे रखना है तो डी बी सी और डी पे रखना है तो बी डी सी। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये भी ठीक है आपका, ये भी ठीक है। तो ये इनका सम नाइन्टी है, इसलिए ये कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चंस आपको समझ आ गए होंगे, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस। तो इसे अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लीजिए एंड वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि इसका जो सेकंड सैम्पल पेपर है DOE का ही ऑफिशियल वाला, वो मैं जल्द से जल्द डाल दूँ। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। एंड प्लेलिस्ट सेक्शन को फिर से कह रही हूँ कर लीजिए, फाइनल एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एंड साथ ही साथ ये question paper भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे सेक्शंस का आंसर आपको इससे प्रीवियस वाली वीडियोज़ में मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा।